तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने देखा था थंबनेल पर कि इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा और ये इसकी जो अपर सर्किट लगा हुआ है ये कब तक चलेगा या फिर गिरावट होगी तो कब तक होगी। तो ऐसे ही इम्पोर्टेंट वीडियो बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिएगा। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। सो लेट्स बिगिन दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको अवेयर कर देना चाहता हूँ कि ये पेनी स्टॉक है। हाँ, पेनी स्टॉक है और बहुत छोटा शेयर है, एक सौ पचास डेढ़ सौ करोड़ का ओनली इसका मार्केट कैप है। तो इनमें ऑपरेटर्स का गेम तो चलता ही रहता है, ये तो जायज़ सी बात है, ठीक है। तो अभी इसमें होने क्या वाला है मैं आपको बता दूं। तो को यहाँ पर इसमें जो गिरावट हुई थी, मैं आपको सिक्स मंथ का चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये जो गिरावट आपको देखने को मिल रही है तेईस परसेंट के लगभग इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। जब ये गिरावट हो रही थी तब हम मतलब तब हमने ऐसी डिस्कस किया था वीडियोज़ में कि ये गिरावट जो है लगभग तीस से चालीस परसेंट के आसपास होती होगी, ठीक है। तो उसके बाद ठीक है तीस परसेंट नहीं हुई, लेकिन उससे थोड़ा सा पीछे रह गया। उसके बाद ये उसने बाउंस बैक मारा, ठीक है। और इसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो अब अपर सर्किट लगा हुआ है ये कब तक चलेगा। तो इसका मैं आपको रीज़न बता दूं दोस्तों। मैंने आपको बताया था कि जब ये अपर सर्किट लगेगा तो उसके बाद ये कम से कम बीस बाईस परसेंट, ठीक है, पंद्रह से बीस या बाईस परसेंट, पच्चीस परसेंट आप मैक्सिमम ले सकते हो, ठीक है, उतने तक इसमें अपर सर्किट लग सकता है, ठीक है। उस अगर उससे ऊपर भी जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन आपको क्या करना है, एज ए पेनी शेयर आपको रिस्क कम करने के लिए प्रॉफिट बुक कर लेना है। मान लीजिए जिन लोगों ने हाई पर खरीदा था तो वो लोग परेशान हो रहे थे। मान लीजिए जिन लोगों ने पैंतीस पर खरीदा था तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि सर हमने पैंतीस पर बाय किया है और बड़ी क्वांटिटी में बाय की है तो हमें बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो आपके लिए वो एक क्या होगी, एक अपॉर्चुनिटी होगी कि जब इस शेयर में यहाँ के बाद, इस जगह के बाद इसमें जब जो है जो अपर सर्किट लगा हुआ है यहाँ से जब इसमें पंद्रह से बीस परसेंट का रिफंड रिटर्न दे देगा तो उसके बाद आप कुछ क्वांटिटी बेच के इसमें कम कर लेना अपनी, ठीक है। ज़्यादा लॉस तो नहीं होगा ना, क्योंकि बहुत छोटा शेयर है, जिन्होंने बड़ी क्वांटिटी में बाय किया है उन्हें कम क्वांटिटी ही बाय करनी चाहिए पेनी शेयर में, ठीक है। दूसरा मैं आपको बता दूं, अगर सर ये मान लीजिए बीस परसेंट से ऊपर गया, अगर मैं आपको बता दूं अगर ये थर्टी फाइव, इसका जो मैक्सिमम हाई है थर्टी फाइव के लगभग है, थर्टी फाइव कुछ पैसे है, पचास साठ पैसे है, ठीक है। अगर ये इसके इस लेवल को टच करता है तो ये शेयर जो है आपको पैंतालीस से पचास, कितना यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, पैंतालीस से पचास के आसपास जाता हुआ नजर आएगा।
पैंतालीस से पचास रुपए के आसपास ये पहुंच सकता है, ठीक है। ये इसका मैक्सिमम हाई टारगेट रहेगा इसका, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, मेन बात क्या है कि अब जो इसमें अपर सर्किट लगा हुआ है, ये वाला जो अपर सर्किट लगा हुआ है, यहाँ से ये बीस परसेंट के आसपास जब पहुंच जाए तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, ठीक है। ये मत सोचना कि ये कंटिन्यूसली चलता रहेगा, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो अपर सर्किट लगा हुआ है ये इतना कमज़ोर है कि इसको ये बार बार मतलब कई बार तोड़ने की कोशिश की जा रही है इसको, ठीक है, कई बार तोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो जिस दिन इसमें लोअर सर्किट लगेगा तो लग ही जाएगा, ठीक है, फिर आप फंस जाओगे। इसलिए मौका है कि जिन लोगों ने बड़ी क्वांटिटी खरीदी थी वो कुछ क्वांटिटी सेल कर देना पंद्रह बीस परसेंट के रिटर्न के बाद, ताकि आपको ज़्यादा लॉस नहीं होगा। बाकी मैं आपको बता दूं एक बार, जैसे कि इस शेयर ने यहाँ तक अच्छा रिटर्न निकाल के दिया, ठीक है, और उसके बाद इसमें गिरावट हुई। अब कोई ज़रूरी नहीं है ये चीज़ कि यहाँ से जो शेयर जो है फिर इसके बाद और ऊपर जाए पचास साठ परसेंट का रिटर्न दे, ठीक है। ऐसा कई बार होता है कि कुछ लोग इसी चीज़ में फंस जाते हैं कि अब इसमें अपर सर्किट लग गया, अब ये फिर दोबारा रिटर्न देगा। ऐसा नहीं होता दोस्तों। मैं आपको प्रूफ के तौर पर दिखा दूँ, यहाँ पर हम ए आर सी फाइनेंस को ले लेते हैं, ठीक है। इस कंपनी में देखो कितना भयंकर, अ, अ, क्या बोलते हैं रोवर सर्किट लगा हुआ है। जब इस कंपनी ने अच्छा रिटर्न निकाल कर दिया, तो मैं जैसे कि आपको हमेशा बताता हूँ कि जब कोई शेयर अच्छा रिटर्न निकाल के देता है तो उसमें प्रॉफिट बुकिंग होती है, ठीक है, चाहे ऑपरेटर्स करते हैं या कोई भी करे। उसके बाद जो गिरावट हुई इसमें यहाँ पे, तो यहाँ से इसने बाउंस बैक जो मारा है ये तीस परसेंट के लगभग का इसका रिटर्न निकाल के दिया है यहाँ पे इस इतने बीच में, ठीक है। उसके बाद देखो आप फिर इसमें गिरावट हुई बहुत भयंकर, ठीक है, और उसके बाद जो फिर इसमें बाउंस बैक मारा, फिर इसने तीस से थोड़ा सा कम रिटर्न निकाल के दिया और फिर गिरावट हुई। तो वैसे ही सेम vaxtex cotfab में भी ऐसी सिचुएशन हो सकती है। तो आप दोनों सिचुएशन को लेकर के चलना, ये मत सोचना कि यहाँ से बाउंस बैक मारा है तो ऊपर ही चलता जाएगा। इसमें ऐसी लेवल भी कंडीशन में बन जाती है। तो इससे बचने का एक ही उपाय है कि आपको ज़्यादा क्वांटिटी नहीं बाय करनी है। और सबसे बड़ी चीज़, पेनी शेयर में प्रॉफिट बुक करते रहा करो, ठीक है, क्योंकि आप पैसा कमाने आते हो, ना कि आप लॉस बार बार देखने के लिए कि अभी लॉस हो गया, अभी प्रॉफिट हुआ था फिर लॉस हो गया। प्रॉफिट बुक करते रहा करो, ठीक है। तो I hope कि आपकी समझ में आया होगा। क्लियर कर देता हूँ एक बार दो बार कि जब ये बाउंस शेयर जो है अगर बीस परसेंट के लेवल तक जाता है तो आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, ठीक है। और जिन लोगों ने बड़ी क्वांटिटी में शेयर बाय किए थे और वो ये चाह रहे हैं कि हम सारे शेयर नहीं बेचना चाह रहे हैं, तो उसमें से कुछ शेयर बेच देना, थोड़ी सी क्वांटिटी रहने देना, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा लॉस नहीं होगा अगर ऐसी कंडीशन बनती है तो, ठीक है दोस्तों। तो और बाकी मैं आपको बता दूं, अगर पैंतीस और साठ पैसे के आसपास, पैंतीस रुपये साठ पैसे के आसपास के लेवल को टच करता है तो उसके बाद वो शेयर जो है आपको पैंतालीस से पचास के आसपास जाता हुआ नजर आएगा। सो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी फंसने से बच जाएं या फिर उनको भी सो सीखने को मिले। So thanks for watching and subscribe now.